दिल्ली से बिहार जा रही स्लीपर बस आगरा लखनव एक्स्प्रेस वेपर बुद्वार देर रात एक ट्रक से टकरा गई इसमें 14 लोगों की मोथ हो गई हाथसे में 35 यात्री घायल हो गई जिनका इलाज सैफ़ई पीजी आई में किया जा रहा है बस में 90 लोग सवार थी नीजी बस जब हाइवे भदान गाओं के पास पहुची तो बेगापू होकर एक ट्रक में पीछे से टकरा गई शोर सुनकर मोखे पर स्थाने लोग पहुच और देड़ रात तक नहीं थे हाथसे में मारे गई लोगों की देड़ रात तक शिनाखत नहीं हो पाई है मोखे पर पहुचे एड़ी जी जॉन अजे आनन और आईजी रेंच एसतीश गनेश ने बताया कि बस के अगले हिस्से के पर कच्छे उड़ गई मोखे पर पहुचे लोगों ने पुलिस की मदद से घायलो को भार निकाला घायलो को एम्बूलेंस से पीजी आई से फाई भेजा गया है तीन लोगों की मोत मोखे पर ही हो गई थोड़ी देर में एक और निदम तोड़ दिया सैफाई भेजे गई 35 घायलों में से 6 की मृत्ति हो गई हाथ साइतना भीष्ण था कि टक्कर होते ही चीक पुकार मच गई आसपास के लोग मोके पर दोड़े यूपिडा की राहत टीम भी सूचना के बाद मोके पर पहुची नगला खंगर पुलिस और डायल 112 भी पहुच गई मुख्यमंत्री योग्या दितेनात ने बस दुरगटना का संग्यान लेते हुए डीम वो एसपी को तब काल मोके पर पहुचकर राहत कारे करने के निजेश्टी है एड़ी जी वो आईजी भी मोके पर पहुचे तो यह पूरी ठुकी हुई थी यह जो आठारी चाठा का टेलारी है गरीब दस बजे की गठना है इसमें एक ट्राला है जो और पे संग्वादा का ट्राला है और बस वाला उसको भी किवाया हुचकर राइवर की साइट से वो बस जा करके पूरे ट्राला के अंदर गुच गई तो काफी बड़ी संख्या में जो पैसंगर सवाद दे गठना है जब इस वास में चालिश ने पैसंगर सवाद दे गठना है ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें घन्नेवाद